Welcome friends, welcome to my channel. आज मैं आपको सिखाने जा रहे हूं, आलो गोबी के पकोड़े तो, इंग्रेजिट्स जान लेते हैं , हमें चाहिए हमें चाहिए हमें कटी हुई गोबी और आलू यह आपको लंबे-लंबे काटने हैं और आपको चाहिए होगा एक बावल मैदा एक बॉल आपको बेसन, कटी हुई प्यास, लैसुन, हींग, मसाला, आपको चहिए होगे कटी हुई बारिक मिर्च, तेल या डिफाइंट, और आपको मसालों में चहिए होगी हल्दी, लाल मिर्च, नमक स्वादनुसर और जीरा, और धनिया गार्निशिंग के लिए, तो आग लोग तैयार करेंगे पकोड़े के लिए बैटर, हमने क्या करना है कटी हुई गोबी और आलू में बेसन डाल देना है, और मैदा यूज करना है, इस तरह से, और अब इसमें डालेंगे, हल्दी, नमक, लाल मिर्च, हरी मिर्ची, मसाले, प्यास, प्यास आपकी चौईस है, अगर आप नहीं उस करना चाहते हैं, तो आपकी मर्जी है, और लैसो, कटे होल, और जीरा, अब हम इसे मिक्स कर लेते हैं, वाटर का यूज करके, पानी कम यूज करें, हमने इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है, अब इसमें आप धनिया पत्ता भ कर सकते हैं, अब हम चेक कर लेते हैं, कि तेल गरम हो गया है, या नहीं, आपको इस तरह से देनी है, वो भी, इस तरह से थे, पनले का पूँ, आवे, पानी हमने आपको, आवे, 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 आवे आवे. ईस एएपिशल से जो जोभी गोल्दन ब्राउड हो जाएगी तब आप इसे पलट लेङे 2 से तिर मिनट करेंगे अभी आपका एक साइट से क्राय हो चुआ हम इसे पलट लेंगे इस तरह से और दो से तीन मिनट वेट करेंगे इसके गोल्डन प्राउब में गोबी के कच्छे रहने के चांसे ज्यादा होते हैं इसलिए चाहें तो आप स्लो गैस पे भी पका सकते हैं देट करते हैं 2-3 मिनट अब यह पक चुके हैं दोने साइड से आईए हैं सर्व कर लेते हैं जो आपके दोनों साइड से गोल्डन ब्राउन हो गये हैं वह आप निकाल लेते हैं यह देखिए आपके गोबे के पकॉड़े बिल्कु तैयार हैं आप इसे चठनी के साथ चाय के साथ यह सॉस के साथ खा सकते हैं कैसी लगी आपको हमारी आज की रेसिपी कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें लाइक शेयर सब्सक्राइब करना न भूले थैंक्यू स्वामच